आपका अपना YouTube channel I T technical zone में आपका हार्दिक स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हम सीखेंगे Universal Milling Machine के ऊपर एक रीमर रेडी करेंगे, वो भी हेलिकल, और आपको बताएंगे कि इस तरीके से जो कि हेलिकल रीमर रेडी किया जाता है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Universal Milling Machine के कौन कौन से पार्ट हैं और कैसे ये वर्किंग करती है। तो देखिए, कंप्लीट आपको जो मशीन नजर आ रही है ये आपकी Universal Milling Machine. तो देखिए, नीचे का जो सिस्टम है ये आपको जो नजर आ रहा है इसको हम बेस बोलते हैं। बेस के बाद में पूरा जो सिस्टम आपको जो नजर आए इसको हम एप्रन बोलते हैं। तो देखिए, यहाँ पे एक हैंडल लगा होता है, जिसके कारण क्या होता है कि ये जो टेबल जो कंप्लीट है इसको अप करने के लिए और डाउन करने के लिए इस लीवर यानी इस हैंडल के द्वारा इस टेबल को अप एंड डाउन किया जा सकता है। तो ये आपकी वर्किंग टेबल है। इस टेबल को हम साठ डिग्री के एंगल के ऊपर हम घुमा सकते हैं। इसको घुमाने के लिए यहाँ पे देखिए इस साइड के अंदर और इस साइड के अंदर, यानी दो साइड के अंदर दो स्क्रू लगे हुए हैं। इसी तरीके से इस साइड के अंदर भी दो बोल्ट लगे हुए हैं, ठीक है। उसके कारण इस टेबल को हम क्या किया रोटेट कर सकते हैं, कितने डिग्री पे, साठ डिग्री पे। उसके बाद में देखिए, ये आपको नजर आ रही है कि डेड सेंटर है, ठीक है ना। डेड सेंटर का प्रयोग इसलिए किया जाता है, कोई भी जो है उसको सपोर्ट करने के लिए, उसको सहारा देने के लिए डेड सेंटर का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए, ये जो आपको कंप्लीट जो भाग जो नजर आ रहा है इसको बोलते हैं इंडेक्सिंग हेड, ठीक है ना। इंडेक्सिंग जो हेड जो है इसके ऊपर देखिए आगे एक थ्री का चक लगा हुआ है और ये इंडेक्सिंग प्लेट है। इसके द्वारा ही हम क्या चक को रोटेट करते हैं। जितने इंडेक्सिंग चक्कर हम लगाएंगे उसी अकॉर्डिंग जो आपका जो चक है वो रोटेट करता है। तो देखिए, यहाँ पे हमने एक जॉब लगाई हुई है, ये पूरा का पूरा क्या है, इसकी एक बॉडी है, ठीक है। तो इसके अंदर का अगर हम व्यू अगर आपको दिखाते हैं तो जिसके अंदर एक टूल लगाया होता है और एक मेंडल होता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक गियर बॉक्स है कंप्लीट, यहाँ पे गियर बॉक्स लगा हुआ है। साथ में ये देखिए एक पाइप आपको दिखाते हैं इस साइड के अंदर। तो देखिए, ये जो पाइप है ये कूलेंट के लिए है, क्योंकि जब हम कोई भी ऑपरेशन करते हैं अलग अलग मेटल के ऊपर अलग अलग कूलेंट का प्रयोग किया जाता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि एक जॉब हम लेंगे एल्यूमिनियम की और उसके ऊपर आपको बताएंगे कि किस तरीके से हेलिकल रीमर रेडी किया जाता है। तो आइए चलते हैं स्टेप बाय स्टेप।
ये है आपकी लेथ मशीन यानी खराद मशीन है और खराद मशीन के चक में लगाएंगे हम जॉब। जॉब को पहले रेडी करेंगे। तो ये है आपकी जॉब। सबसे पहले हम लगाएंगे इसको चक के अंदर और फिर इसकी फेसिंग और प्लेन टर्निंग करेंगे।
ये जॉब हमने रेडी कर दिया है। तो देख सकते हो आप किस तरीके से चक में लगी हुई है। तो पूरा फिनिशिंग हमने जॉब को कर दिया है। तो आइए अब चलते हैं हम Universal Milling Machine पे, आपको बताएंगे भी इस तरीके से हेलिकल जो रीमर है वो रेडी किया जाता है। तो ये है आपकी Universal Milling Machine और सबसे पहले आपको दिखाते हैं ये है इसका इंडेक्सिंग हेड। इंडेक्सिंग हेड के आगे देख सकते हो आप थ्री जा चक लगा हुआ है और इधर है एक डेड सेंटर और ये है हमारी जॉब। तो देख सकते हो ये जॉब हमने लेथ मशीन के ऊपर रेडी की थी। तो आइए अब इसको लगाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है, चक के अंदर इस तरीके से लगाना है। तो देखिए यहाँ पे, तो ये देखिए जॉब हमने इसके अंदर क्लैंप कर दी है। तो देख सकते हो डेड सेंटर भी यहाँ पे सेट कर दिया है। थ्रीजा जो चक है इसके अंदर भी जॉब को अच्छे तरीके से क्लैंप कर दिया है। तो देखते हैं कि अब आपको क्या काम करना है। तो देखिए ये यूनिवर्सल जो मिलिंग मशीन है इसकी जो टेबल है और ये ऊपर देख सकते हो आपका ये जो टूल जो है और ये जॉब है, इसके बीच में जो गैप है इसको गैप को कम करने के लिए, ठीक है ना, यानी ये जॉब और ये जो टूल है इसको मैच कराने के लिए। तो देख सकते हो यहाँ पे यूनिवर्सल जो मिलिंग मशीन है इसका ये हैंडल है। तो इस हैंडल को हम अप करेंगे तो देखिए टेबल किस तरह से ऊपर जाएगी। तो देखिए बिल्कुल जॉब जो है वो टूल के टच होने वाली है, यानी इसकी जो टेबल है वो अप हो गई। तो ये देखिए बिल्कुल। तो अब मशीन को हम करेंगे ऑन। तो देखिए मशीन को हमने ऑन कर दिया है।
तो देखिए पहला जो कट है वो हमारा स्टार्ट हो गया है। तो आप देख सकते हो इस तरीके से जो है ये आपका रीमर जो है हेलिकल जो टीथ जो है ऊपर हम रेडी कर रहे हैं। और ये हमने एक एल्यूमिनियम की जॉब ली हुई है। और और ये देखिए ये इंडेक्सिंग हेड है। इंडेक्सिंग हेड का मतलब क्या है कि हम जॉब को रोटेट कराने के लिए इंडेक्सिंग हेड को घुमाते हैं। और देखिए इसकी जो फीड जो है वो यहाँ से दी जाती है। तो देखिए इसकी जो टेबल है, टेबल के फ्रंट के अंदर इसका हैंडल लगा हुआ है और सामने आपकी जॉब है। तो देखिए ये हमारा फाइनल जो टीथ है वो कट गया है, ठीक है। तो यानी हमने एक हेलिकल रीमर है वो रेडी कर दिया है। तो आपको दिखाते हैं भी किस तरीके से ये जो रीमर है हमने रेडी किया है। तो देखिए मशीन को हमने ऑफ कर दिया है और अब हम इस जॉब को जो चक के अंदर से निकालते हैं। ये आपका डेड सेंटर पीछे से खोल देते हैं इसको। तो देखिए ये फाइनल जो है यानी जो रीमर पीछे इसकी टैंक टैंक के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर टेप रेंच को लगाकर हम किसी भी होल के अंदर रीमिंग कर सकते हैं। तो आइए अब चलते हैं हम पैरेलल जब बेंच वाइज पे और वहाँ पे रेडी करते हैं।
और बिठा दे।
तो देखिए हमने चार साइड से इसको कटिंग कर लिया है। तो आइए अब करते हैं इस पर फाइलिंग।
तो प्रिय विद्यार्थियों, सारे रिमर जो हैं Universal Milling Machine के ऊपर रेडी कर दिए गए हैं। एक एक रिमर की आपको क्वालिटी बताएंगे भी किस तरीके से बच्चों ने बनाया हुआ है। तो देखिए ये जो रिमर है इसकी सेंक देख सकते हो बिल्कुल स्ट्रेट है, उसके बाद नेक है और ये हेलिकल फ्लूट रेडी किए हुए हैं। इसका जो अगर हम फेस अगर हम देखें तो देख सकते हो आप किस तरीके से ये पैरेलल जो है टीथ काटे गए हैं। तो ये जो कार्य जो किया गया है, ये जो कार्य बच्चों को जो सिखाया गया है, ये गवर्नमेंट I T I Adampur machinist व्यवसाय के अंदर बच्चों को ये स्किल यानी ये हुनर है ये सिखाया जाता है। उसके बाद में देखिए अगली आपको जॉब दिखाते हैं। ये रिमर भी देखिए, क्योंकि इस रिमर के ऊपर एक टैंक बनाई गई है। टैंक इसलिए क्योंकि इसके अंदर रेंच को लगाकर या स्पैनर लगाकर आसानी से ड्रिल किए गए होल के अंदर हम आसानी से इसको घुमा सकते हैं, क्योंकि आपको पता है रिमर का जो प्रयोग किया जाता है ड्रिल किए गए होल को अत्यधिक फिनिशिंग करने के लिए रिमर का प्रयोग किया जाता है। अगला रिमर आपको दिखाते हैं। तो देखिए ये भी ज़बरदस्त तरीके से बच्चों ने रेडी किया हुआ है। देखिए इनकी फिनिशिंग, और ये जितने भी रिमर आपको दिखाई दे रहे हैं ये Universal Milling Machine के ऊपर बच्चों ने रेडी किए हुए हैं। अगली जॉब देखिए, एक से बढ़ के एक बच्चों ने बनाई हुई है। देख सकते हो इनकी फिनिशिंग। पूरा जो प्रोसेसिंग थी इस रिमर को बनाने की वो स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको इस वीडियो के अंदर भी बताया है। तो देखिए पूरा मैंने बता दिया है। तो आइए अब चलते हैं Universal Milling Machine पे। तो प्रिय विद्यार्थियों, हेलिकल फ्लूट के साथ हमने जो है रिमर रेडी कर दिया है और ये रिमर बनाया है हमने Universal Milling Machine के ऊपर। ये कंप्लीट वीडियो आप देखकर आसानी से एक Universal Milling Machine के ऊपर हेलिकल फ्लूट के साथ रिमर रेडी कर सकते हो। फिर भी इस रिमर से संबंधित या फिर Universal Milling Machine से संबंधित अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझे अवश्य कमेंट कर सकते हो। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अगर चैनल पर नए विजिट करें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरा कोई भी नया वीडियो या कोई नोटिफिकेशन आए तो आपको तुरंत मिल जाए। आशा करता हूँ कि ये वीडियो और ये टॉपिक आपको जरूर पसंद आएगा। फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो एक नए टॉपिक है, तब तक आपको जय हिंद, जय भारत।